हेलो दोस्तों, welcome back to my new blog. दोस्तों आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल खुर्रम ब्लॉगर और मैं हूं आपका दोस्त और रोज खुर्रम ब्लॉगर। दोस्तों आज की इस वीडियो में देने वाला हूं कुछ ऐसी टिप्स और इन्फॉर्मेशन जो शायद ही आपको किसी चैनल पर अभी मिलेगी। तो दोस्तों सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ इस वीडियो के अंदर जो Delhi Airport Terminal-3 पर वॉशरूम और रेस्ट रूम फैसिलिटी अवेलेबल है तो वहाँ पर आपको किन चीज़ों का ध्यान दे। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं Delhi Airport Terminal-3 पर वॉशरूम आपको कुछ इस तरीके से दिखने वाले हैं। यहाँ पर आप एक चीज़ नोटिस करेंगे, इस वॉशरूम के बाहर कहीं पर भी लेडीज़ और जेंट्स नहीं लिखा हुआ है, सिर्फ आपको फ़ोटो देखकर ही ये चूज़ करना है कि कौन सा मेल वॉशरूम है और कौन सा फीमेल वॉशरूम है। तो जहाँ सरदार जी हैं लेफ्ट हैंड साइड में और एक साइन भी बना हुआ है, ये आपका जेंट्स वॉशरूम है। और राइट हैंड साइड पे जो एक मॉडल है उसका फोटो बना हुआ है फीमेल का, ये आपका लेडीज़ वॉशरूम है। और ऊपर काफ़ी सारी डिटेल भी दी हुई है, जब क्लीनिंग शुरू हो जाती है तो नियरेस्ट वॉशरूम कहाँ पर अवेलेबल है ये भी आप ऊपर लिखा हुआ देख सकते हैं, कहाँ कहाँ पर और वॉशरूम अवेलेबल है। तो दोस्तों शुरू करता हूँ ये वीडियो, बताता हूँ इसमें सारी डिटेल की क्या क्या चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, स्पेशली जब आप Delhi Airport Terminal-3 पर वॉशरूम यूज़ करें। या तो सबसे पहले तो आपको गलत वॉशरूम में बिल्कुल नहीं जाना है, फोटो पहचान कर आपको अपने ही वॉशरूम में जाना है, वरना हाउसकीपिंग स्टाफ कई बार सिक्योरिटी को बुला लेते हैं, क्योंकि एयरपोर्ट पर वॉशरूम अवेलेबल है तो हो सकता है आपको सिक्योरिटी काफ़ी सारे क्वेश्चन करें और आप अपनी साइड से गलती से गए हो, बट आपका थोड़ा सा टाइम वेस्ट हो जाए। वॉल पर देख सकते हैं स्मोकिंग आपको बिल्कुल नहीं करनी है, कोई भी ट्रैश आपको डस्टबिन में ही डालना है। अब आप देख सकते हैं ये वॉशरूम आपको सामने आपको मेल और फीमेल के जो अंदर डिफरेंस है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो मैं आपको मेल वॉशरूम में लेके चलता हूँ क्योंकि फीमेल में जाना अलाउड नहीं है। तो जब आप अंदर जाते हैं तो कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं जगह जगह पर बारकोड लगे हुए हैं। इतना क्लीन वॉशरूम रहता है। अगर आपको लगता है कि यहाँ की सर्विसेज अच्छी है तो आप उनको रेट कर सकते हैं ये बारकोड स्कैन करके। और कुछ इस तरीके से यहाँ का वॉशरूम दिखाई देता है। जब आप अंदर जाएंगे तो आपको इस तरीके से टिश्यू पेपर लगे हुए मिलेंगे और वहाँ पर आपको ड्रायर भी साथ में दिखाई देगा जिससे अपने गीले हाथों को सुखा सकते हैं। तो दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूँ इस वॉशरूम का इंटरफेस। अंदर से बारकोड जगह जगह लगे हुए हैं, टिश्यू पेपर है, प्लस यहाँ पर आप देख सकते हैं अब वाटर डिस्पेंसर लगे हुए हैं जगह जगह पर। जो ये टैप है दोस्तों इनके अंदर सेंसर लगे हुए हैं। अभी आपको कैसे यूज़ करना है इसके अंदर मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर कोई भी बटन नहीं है, जैसे ही आप अपना हैंड इन सेंसर पर लगाएंगे तो आप देख सकते हैं वाटर अपने आप से ही निकल जाता है। तो आपको ये सेंसर टच करना है और अगर आपको सोप का यूज़ करना है तो साइड में आप इसको प्रेस करेंगे तो आपका सोप डिस्पेंसर से सोप निकल आएगा। तो दोस्तों इस तरीके से इस वॉशरूम के टैप को आपको यूज़ करना है और फिर उसके बाद जाकर आपको अपना टिश्यू पेपर इस जगह से लेना है, अपना हाथ साफ करने के बाद, और आप ये टिश्यू पेपर यहीं पर बिन में डाल सकते हैं। यहाँ पर इंफॉर्मेशन भी लगी हुई है, अगर आपको टिश्यू पेपर यूज़ नहीं करना है तो आप ड्रायर का भी मदद ले सकते हैं। तो दोस्तों अब मैं दिखाता हूँ यहाँ पर जो वॉशरूम है दोस्तों, हर वॉशरूम के अंदर एक अपना पुराना जो देसी वाला कमोड है वो लगा हुआ है। ज़्यादातर लोगों को कंप्लेन होती है कि हम इंग्लिश कमोड पे नहीं बैठ पाते हैं, तो हर वॉशरूम के अंदर लास्ट में एक देसी कमोड लगा हुआ है, तो यहाँ पर आके आप इस टॉयलेट का यूज़ कर सकते हैं। और बाकी सारे जितने भी कमोड है वो सारे इंग्लिश टॉयलेट हैं। इस तरीके से आपको यहाँ पर टिश्यू पेपर मिल जाते हैं। और टिश्यू पेपर के लिए दोस्तों एक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा, Terminal3 पे जो टिश्यू पेपर लगे हुए हैं तो आप देख सकते हैं जैसे यहाँ ट्रैश करने के लिए कोई भी बिन नहीं रखा है, तो मैंने अभी जो ट्रैश है वो सीधा कमोड के अंदर डाल दिया। और ये मैंने क्यों डाला है आपको नेक्स्ट इसी वीडियो के अंदर मैं क्लियर करने वाला हूँ। तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा इस तरीके से बिल्कुल लास्ट के अंदर देसी वाला आपको कमोड, ये आपके यूरिन कमोड लगे हुए हैं और यहाँ पर बहुत ही अच्छी सीनरी लगी। पर वॉशरूम की क्लीनिंग का बहुत अच्छे से ध्यान रखा जाता है दोस्तों। अभी इसी वॉशरूम के अंदर लेके चलने वाला हूँ इंग्लिश टॉयलेट के अंदर। तो दोस्तों जैसे ही आप अंदर जाएंगे इस तरीके से आप अपना डोर लॉक कर लीजिएगा। उसके बाद जब आप अंदर जाएंगे तो आप देख सकते हैं थोड़ा सा स्पेस भी है, आप अपना हैंडबैग वगैरह रख सकते हैं। और आप देखेंगे यहाँ पर डस्टबिन भी रखा हुआ है ट्रैश करने के लिए। और जब आप इस टॉयलेट को यूज़ कर लेंगे, फ्लश करने के लिए आपको ये सामने दो बटन मिल जाते हैं, तो इन दोनों बटन को आप अगर प्रेस करेंगे तो ये सब कुछ फ्लश हो जाएगा। और आप देख सकते हैं बराबर में एक आपको टिश्यू पेपर का रोल भी दिखाई देगा। तो दोस्तों इस तरीके से आपको यहाँ का वॉशरूम यूज़ करना है जो नॉर्मल वॉशरूम है। इसी का सेकंड वर्जन मैं अब आपको दिखाऊंगा इसी वीडियो के अंदर, जो थोड़ा सा अपडेटेड वर्जन है, जो अब एयरपोर्ट पर नया वॉशरूम जीएमआर Delhi airport की साइड से बनाया गया है। दोस्तों ये वाला वॉशरूम बिल्कुल अभी नया बना है। जैसे ही आप एंट्री करेंगे आप सामने देख सकते हैं, आप आपके बैग रखने के लिए, बैठने के लिए जगह बनी हुई है राइट हैंड साइड पे। और जैसे ही आप अंदर जाएंगे आप देख सकते हैं, आपको लगेगा कि शायद आप किसी 5 स्टार होटल के वॉशरूम में आ गए हैं। और आप जब अंदर जाते हैं तो दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन थी जिसकी वजह से मैंने जो टिश्यू पेपर है वो कमोड में फ्लश किया था। ये टिश्यू पेपर जो Terminal3 एयरपोर्ट पर है, आप किसी भी फ्लश के अंदर डालकर उसको फ्लश कर सकते हैं और वो टिश्यू पेपर पानी में मिल जाता है, तो उससे कमोड नहीं रुकता है। तो ये जो अपडेटेड वर्जन है अब आप सामने देख सकते हैं, सेम वैसे ही दो बटन दिए हुए हैं। और टिश्यू पेपर मैं दोबारा से निकाल के आपको दिखा देता हूँ इस वीडियो के अंदर कैसे आपको फ्लश करना है, क्योंकि खुद एयरपोर्ट ने ऐसी इन्फॉर्मेशन दी हुई है। जैसे ही आप कमोड पर बैठेंगे आपको पढ़ने को मिलेगा कि ये टिश्यू पेपर आप फ्लश कर सकते हैं और ये पानी में घुल जाता है, इससे कोई कमोड, कमोड में दिक्कत नहीं आती है। तो दोस्तों ये देखिए मैंने फ्लश कर दिया है और ये टिश्यू पेपर ऐसी क्वालिटी का है कि ये पूरा पानी में घुल जाता है, तो इससे कोई इशू नहीं आता है। तो दोस्तों अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ बाहर से, ये इस तरीके का वॉशरूम है। जितनी भी ग्रीन लाइट है यानी कि ये सब वैकेंट है अभी वॉशरूम, और रेड लाइट वाला जो है वो ऑक्यूपाइड है। जो यूरिन वाला सेक्शन है वो यहाँ आप देख सकते हैं। और दोस्तों जब आप जाएंगे अपना सोप डिस्पेंसर के लिए और टिश्यू पेपर लेने के लिए, अपने हैंड वगैरह धोने के लिए, तो यहाँ पर ये शीशे के ऊपर बटन बने हुए हैं। सोप डिस्पेंसर के नीचे आप हाथ करेंगे तो सेंसर से अपने आप सोप इससे निकल जाएगी, आप देख सकते हैं। तो आप ये शीशे पे ज़रूर देख लें। तो आप इनके नीचे हाथ लगाएंगे और देखते हैं आप टैप में जैसे ही हम प्रेस करते हैं वाटर आ जाता है। और इसके पीछे आपको मिलेंगे टिश्यू पेपर।
तो दोस्तों इससे आप अपना हैंड साफ करके बराबर में ही डस्टबिन है, यहाँ पर डाल दीजिएगा। और अब आपको दिखाने जा रहा हूँ जो ड्रायर लगे हुए हैं, दोनों ही मिरर के बीच में आपको ऐसे ड्रायर मिल जाता है, आप अपने गीले हाथ यहाँ सुखा सकते हैं। तो ये जो है अपडेटेड वर्जन है Delhi Airport पे, जो बिल्कुल अभी नया कंस्ट्रक्ट हुआ है वॉशरूम और बहुत ही अल्ट्रा मॉडर्न टेक्नोलॉजी का बना हुआ वॉशरूम है। आप देख सकते हैं बड़ा ही प्यारा, आपको लगेगा किसी 5 स्टार होटल के अंदर आप आ चुके हैं। तो दोस्तों ये अपडेटेड वर्जन है वॉशरूम का। तो मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद उन सभी लोगों के लिए है जो पहली बार ट्रैवल कर रहे हैं और उनको अभी थोड़ा बहुत भी पता नहीं है और वो हिचकिचाते हैं सब चीज़ जानने के लिए कि हमें क्या करना है। और जैसे कि मैंने बताया था, हर वॉशरूम के अंदर लास्ट में आपको मिलने वाला है देसी वाला टॉयलेट जो होता है। तो अगर आप इंग्लिश टॉयलेट यूज़ नहीं कर पाते हैं तो आप इस वॉशरूम का यूज़ कर सकते हैं। हर वॉशरूम के अंदर Delhi Airport में लास्ट वाला जो सेक्शन है वो देसी टॉयलेट वाला है। आप हाउस कीपिंग स्टाफ से मालूम कर सकते हैं, वो आपको इस चीज़ के बारे में बता देंगे। तो दोस्तों अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ जगह जगह जो वाटर डिस्पेंसर एयरपोर्ट पर लगे हुए हैं वो कहाँ कहाँ पर हैं। तो ये देख लीजिएगा, हर वॉशरूम के पास आपको ऐसा डिस्पेंसर मिलने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर भी सेंसर बेस्ड टेक्नोलॉजी है, यहाँ पर इन्फॉर्मेशन भी है कि आपको अपना हैंड शो करना है और आपका वाटर आ जाएगा। बट कुछ लोग यहीं पर अपना हैंड शो करने लगते हैं, बट दोस्तों यहाँ पर आपको अपना हैंड नहीं दिखाना है। इसी डिस्पेंसर के नीचे एक नीचे आप देख सकते हैं सेंसर लगा हुआ है। जैसे ही आप उसके सामने हैंड ले जाएंगे या खड़े होंगे तो वहाँ से वाटर अपने आप ही निकलना शुरू हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं इस वीडियो के अंदर। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको थोड़ी बहुत भी पसंद आई हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट ज़रूर करें और वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें।